Hello everyone and welcome to Simplified Nursing. आज का जो टॉपिक हम पढ़ने वाले हैं इसका नाम है personality disorders. सो इसमें हम क्या कवर करेंगे, definition of personality, personality disorder and cluster of personality disorders कि कौन कौन से टाइप के personality disorders होते हैं। First is what is personality. Personality is the totality of qualities की पर्सन के अंदर क्या क्या क्वालिटीज हैं, उसके ट्रेट्स यानी कि उसकी आदतें कैसी हैं और उसका बिहेवियर कैसा है, एक पर्टिकुलर पर्सन का बिहेवियर पर्टिकुलर सिचुएशन में कैसा है, इस सबको मिला के उसकी पर्सनैलिटी बनती है। Next is personality disorders. Personality disorders क्या होते हैं, जब ये ट्रेट्स, उसकी आदतें, उसका बिहेवियर, इसमें ऐसे चेंजेस आ जाते हैं जिसकी वजह से उसकी सोशल और पर्सनल लाइफ इफेक्ट होती है, साथ के साथ दूसरे लोगों की सोशल लाइफ या पर्सनल लाइफ इफेक्ट होती है। दूसरे लोग जब इस पर्सन के साथ एडजस्ट नहीं कर पाते तो इसको हम बोलते हैं personality disorder. Personality disorder specifically 18 साल की एज के बाद ही हम डायग्नोज कर सकते हैं। अगर पेशेंट की एज 18 साल से कम है तो हम उसको personality disorder कंसीडर नहीं कर सकते। Next is cluster of personality disorders. तीन टाइप के क्लस्टर्स होते हैं, cluster A, cluster B and cluster C. आज की हम वीडियो में cluster ए पे फोकस करेंगे। cluster ए के अंदर तीन टाइप की पर्सनैलिटीज होती हैं, paranoid personality disorder, schizoid personality disorder and schizotypical personality disorder. So first is paranoid personality disorder. Paranoid personality वाले लोग क्या होते हैं, शक्की होते हैं, दूसरे लोगों के ऊपर ट्रस्ट नहीं कर पाते, सस्पिशियस, मिसट्रस्टफुल होते हैं। ठीक है, इसके अंदर क्या सिम्टम्स है कि सस्पिशियस लगे यानी कि लगातार शक करते रहते हैं, दूसरे लोगों पे कभी भी भरोसा नहीं कर पाते। इनको ऐसा लगता है कि दूसरे लोग इनको हार्म करना चाहते हैं, बहुत जल्दी गुस्सा या एग्रेसिव हो जाते हैं, लड़ाई झगड़ा कर सकते हैं, इनसिक्योर रहते हैं छोटी छोटी बातों पे और वायलेंट हो सकते हैं। उसके बाद लगातार डिस्ट्रस्ट रहता है इनको, कभी भी किसी भी बात पे भरोसा नहीं होता दूसरों की, कभी भी किसी के साथ इंटीमेट रिलेशनशिप नहीं बना सकते, आइसोलेट, अकेले रहना इनको ज़्यादा पसंद है। किसी भी ऐसे काम के लिए जिससे इन्होंने दूसरों का नुकसान किया हो उसके लिए जस्टिफिकेशन नहीं देते कि इन्होंने ऐसा काम क्यों किया, और ये अपनी जॉब्स मेंटेन नहीं कर पाते क्योंकि उनका एग्रेसिव नेचर होता है, तो लड़ाई झगड़े बहुत हो जाते हैं, तो इसकी वजह से उनको जल्दी अपनी जॉब्स चेंज करनी पड़ती है। Next is schizoid personality disorder. Schizoid personality में क्या होता है कि पर्सन जो है अपना पर्सनल क्लोज रिलेशनशिप मेंटेन नहीं कर पाता, उसको बहुत सारी डिफिकल्टीज आती है क्लोज रिलेशनशिप मेंटेन करने में। इमोशनली कोल्डनेस होती है पर्सन के अंदर, यानी कि वो इमोशनली अटैच नहीं हो पाता दूसरे लोगों के साथ। सॉलिटरी एक्टिविटीज़ में उसको जो काम अकेले किए जा सकते हैं उनमें ज़्यादा मज़ा आता है, या कोई भी काम उसे अकेले करना ज़्यादा पसंद होता है, और बहुत सारे कम दोस्त होते हैं उसके, और उसको कोई इंटरेस्ट भी नहीं होता कि वो नए दोस्त बनाए।
देन उसको प्रेज और क्रिटिसिज्म से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, कोई उसकी अच्छाई कर रहा है या बुराई कर रहा है, इससे उसको कोई फ़र्क नहीं पड़ता। बहुत कम एक्टिविटीज़ हैं जिसमें उसको कोई भी करना, इंजॉय करना, घूमने जाना, बहुत कम ऐसी चीज़ें होती हैं जो उसे पसंद होता है। प्रियोक्यूपाइड रहता है पेशेंट फैंटेसी के साथ, यानी कि अपनी दुनिया में गुम रहता है और इंट्रोस्पेक्शन यानी कि सेल्फ ऑब्जर्वेशन करता रहता है, अपने आप को जज करता रहता है, अपनी अच्छी और बुरी क्वालिटीज अपने आप को बताता रहता है। और सेक्सुअल एक्सपीरियंस की जो डिज़ायर होती है वो बहुत कम होती है ऐसे पेशेंट्स में। उसके बाद है स्किज़ोटिपिकल personality disorder. इसमें क्या होता है, individual with this disorder are called latent schizophrenics, यानी कि इनको लेटेंट स्किज़ोफ्रेनिक्स भी बोलते हैं। ऐसा क्यों? क्योंकि जो इनके सिम्टम्स होते हैं वो कहीं ना कहीं स्किज़ोफ्रेनिया से रिसेंबल करते हैं, बट सिम्टम इतने सिवियर नहीं होते कि उनको स्किज़ोफ्रेनिया बोला जा सके, इसलिए इसको हम स्किज़ोटिपिकल personality disorder कहते हैं। इसके सिम्टम्स होते हैं पर्सन को आइसोलेटेड रहना ज़्यादा पसंद है, मैजिकल थिंकिंग यानी कि रियलिटी से टच नहीं होता उसके थॉट्स का, वो ऐसा सोचता है कि मैं रातों रात अमीर हो जाऊँ या ऐसा कुछ, तो मैजिकल थिंकिंग होती है उसकी। आइडियाज़ ऑफ रेफरेंस यानी कि तो उसको ऐसा लगता है कि दूसरे लोग उसके बारे में बात कर रहे हैं। अफेक्ट इज इनअप्रोप्रिएट यानी कि जिस तरह से वो एक सिचुएशन में रिएक्ट करता है वो सही नहीं होता। उसके बाद नर्सिंग मैनेजमेंट, जो क्लस्टर ए हमने पढ़ा, पैरानॉइड, स्किज़ॉइड एंड स्किज़ोटिपिकल, तीन टाइप के personality disorder हैं क्लस्टर ए के अंदर, उसकी पर्टिकुलर नर्सिंग मैनेजमेंट है ये। First is nurse patient relationship बनाना है, हमने अच्छा इफेक्टिव कम्युनिकेशन करनी है ताकि पेशेंट की जो भी प्रॉब्लम्स हैं, जो भी उसके दिमाग में चल रहा हो, वो हमारे साथ शेयर कर सके। मॉनिटर करना पेशेंट का बिहेवियर, सेफ और कंडक्टिव एनवायरनमेंट प्रोवाइड करना है ताकि ना पेशेंट को हार्म हो, ना हमें हार्म हो सके या पेशेंट की वजह से किसी और को कोई हार्म ना हो, इसलिए सेफ एनवायरनमेंट प्रोवाइड करना है। उसके बाद ऑल्टरनेट कॉपिंग स्ट्रेटेजीज यानी कि जब पेशेंट को गुस्सा आए तो वो उससे कैसे कोप अप कर सकता है, कैसे उस सिचुएशन को डील कर सकता है, ये सिखाना है पेशेंट को। फैमिली एजुकेशन करनी है कि फैमिली ये पेशेंट की जो हेल्प करे पेशेंट को कोप अप करने सिचुएशंस में। पेशेंट के सामने कभी भी विस्पर नहीं करना, जो भी बोलना है क्लियर बोलना है ताकि पेशेंट को ऐसा ना लगे कि हम उसके बारे में कुछ गलत बोल रहे हैं या उससे कुछ छुपा रहे हैं। बी नॉन जजमेंटल, पेशेंट को कभी भी जज नहीं करना, जो भी पेशेंट का बिहेवियर है उसे एक्सेप्ट करना है और सपोर्ट और गाइडेंस देनी है पेशेंट को। जब भी वो कुछ अच्छा काम करता है तो उसको पॉजिटिव रीइंफोर्समेंट देनी है। ये थी नर्सिंग मैनेजमेंट क्लस्टर ए की। Cluster B and cluster C हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। Thank you so much.